शानदार और ज़बरदस्त। तो एक ज़बरदस्त और शानदार उत्सव है, एक एक ऐसा इवेंट है जहाँ पे आ, मेरी तरफ से सबसे पहले क्षमा चाहता हूँ किन्हीं कारणों से, क्योंकि आज हमारे लिए एक बहुत बड़ा दिन है। मैं जिस फील्ड से आता हूँ, बिज़नेस जर्नलिज्म से, उसका एक कह लीजिए सबसे बड़ा दिन है। अगर मैं स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट होता तो कहता वर्ल्ड कप जीती है इंडिया ने। आज बिज़नेस जर्नलिस्ट हूँ और भारत का शेयर बाज़ार जो है आज अपने रिकॉर्ड लेवल्स पे है। तो उसके चलते कई सारी डिस्कशंस, कई सारे कॉल्स रास्ते में, और इसलिए थोड़ा विलंब हुआ और उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ रितु जी आपसे भी और सभी आप लोगों से।
नो प्रॉब्लम या
और चलिए शुरुआत करते हैं आज की चर्चा की, क्योंकि आज जो बड़ा सब्जेक्ट है रितु जी हमारे साथ में हैं और उनकी किताब I decided not to cry, तो इंटरेस्टिंग नाम है, उस पर बाद में आते हैं। पहले शुरुआत कर रहे हैं रितु जी से, उन चीज़ों पर बात कर लें जहाँ पे अभी कुछ चीज़ें उन्होंने बताई ऑलरेडी जो कि बहुत इंटरेस्टिंग थी और मुझे लगता है आप लोग को बहुत सारा मोटिवेशन और बहुत सारा ज्ञान मिला। उसमें मुझे जो सबसे पहले मैं समराइज़ करना चाहूँगा कि उसमें दो चीज़ें जो मेरे लिए टेक अवे थी, क्योंकि आपने जो कुछ सुना उसके अंदर में आपने क्या समझा या किस चीज़ों को आप नोट किया पता नहीं, लेकिन दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट थी और वो दोनों इतनी इंपॉर्टेंट हैं कि मुझे लगता है कि अक्सर दोनों में से एक ही चीज़ बताई जाती है। अभी रितु जी भी कंफ्यूज हैं कि इसमें से कौन सी चीज़, ये कौन सी दो चीज़ों को पकड़ रहे हैं। एक उन्होंने बताया मोटिवेशन, कि किस तरीके से अपने आप को मोटिवेटेड रखना है आपने, तो वो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। उससे पहले आपकी प्रिंसिपल मैम थी, वो भी उन चीज़ों पे बात कर गई थी मोटिवेशन पे। और दूसरी चीज़ जो जिस शब्द की हिंदी उन्हें नहीं मिल रही थी, परसिवेरेंस। और उसका हिंदी में एक शब्द तो मुझे नहीं लगता है, लेकिन यूँ समझिए कि एक डेडिकेशन जैसी चीज़ जो एक किसी चीज़ को बार बार करते रहना और उससे हार नहीं मानना। अटल बिहारी वाजपेयी जी की एक कविता है, हार नहीं मानूंगा, तो उसको पढ़ेंगे तो आप समझ जाएंगे कि काल के कपाल पर लिखता चला जाता हूँ, गीत नया गाता हूँ, रोज़ करना होता है। तो यानी डेडिकेशन, परसिवेरेंस, रोज़ गिरते हैं लेकिन फिर उठते हैं, फिर चलते हैं। इसको अगर दूसरे मायनों में कहें तो डिसिप्लिन भी कह सकते हैं। ठीक कह रहा हूँ रितु जी?
सही कह रहे हैं बिल्कुल, हाँ जी। <laughs>
तो मोटिवेशन के साथ में डिसिप्लिन। आज आपको मैं मोटिवेट करके चला जाऊँ, जोश भर के चला जाऊँ कि दुनिया बदल देंगे, देश बदल देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, क्रांति लिख देंगे, और कल अगर आप सुबह उठ करके और आप ये सोच रहे हैं करना क्या है, तो फिर दिक्कत है, ये वहीं यहीं ख़त्म हो जाता है। तो वो जो रिज़ल्ट आएगा ना, वो तब आएगा जब आप उसको परसिवेरेंस के साथ में अगले दिन भी फॉलो अप करेंगे। तो वो ज़रूर ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं, रितु जी से चर्चा करते हैं इनकी किताब पे। और इससे पहले कि किताब पे बात करें, रितु जी से समझना चाहूँगा। रितु जी चंडीगढ़ से आती हैं और आज दिल्ली में जैसे बता रही थी कि डीयू का कॉलेज पहली बार देखा है। दिल्ली की एनर्जी कैसी लगती है और चंडीगढ़ से कितनी अलग है?
<laughs> एक बहुत फ़नी जोक है जो हम बचपन से आ, सुनते आ रहे हैं। कहते हैं कि जब दिल्ली वाले चंडीगढ़ आते हैं तो आके पूछते हैं कि कर्फ्यू लगा है क्या, और जब चंडीगढ़ वाले दिल्ली आते हैं तो वो पूछते हैं आग लगी हुई है क्या, सब भाग रहे हैं। तो वो मुझे फायर नज़र आ रही है यहाँ के स्टूडेंट्स में, आ, कुछ है करने की। चंडीगढ़ में थोड़ा सा ठहराव होता है या कूल जिसे कहते हैं आजकल के बच्चे, तो थोड़ा ये डिफरेंस लग रहा है। वो जो जोक था वो I can see that happening.
बहुत लोग ये भी कहते हैं कि चंडीगढ़ रिटायरमेंट के लिए बहुत अच्छी जगह है।
हाँ, वहाँ के लिए वो बहुत अच्छी जगह है बिल्कुल। तो पर स्टूडेंट्स अब बेटर होते जा रहे हैं। वहाँ का एजुकेशन तो खैर चंडीगढ़ का भी बहुत अच्छा है, पर थोड़ा फ्लेवर है वो फायर और वो वाला फ़र्क है। <laughs> या
चलिए, तो लेकिन जब चंडीगढ़ इतने ठहराव वाली जगह है तो वहाँ पे आपने अपनी एंटरप्रेन्योरियल जर्नी शुरू करी, कैसे शुरू करी, क्यों शुरू करी और कैसा रहा आपका एक्सपीरियंस?
एक्चुअली तो मेरी चॉइस नहीं थी, <laughs> हालात ऐसे थे। आ, जैसे मैंने बोला कि दो ही चीज़ें थी, आइदर गिव अप और फाइट बैक। तो ओनली because मैं बेसिकली बहुत स्पिरिचुअल पर्सन हूँ, तो उस एंगल से uh, हमारे जो मेंटर है उन्होंने यही सिखाया कि गिव अप नहीं करना। तो मुझे ऐसा लगता है कि तब तक जितना भी मैंने पढ़ा समझा लाइफ को, एक ही बात बार बार पढ़ी समझी कि गिव अप नहीं करना। बस वो एक दिमाग में बैठा हुआ था आ, कि जंग तो लड़ेंगे देखा जाएगा। तो ये बहुत रहता था दिमाग में कि डूब तो गए ही हैं, सब कुछ डूब चुका ही है। आ, उस टाइम सिक्सटी करोड़ के लोन थे और हंड्रेड्स ऑफ कोर्ट केसेस थे। तो ये फीलिंग थी कि सब ख़त्म तो हो ही चुका है, तो let me try, let me fight. बस ये एक ही फीलिंग से चली थी और कुछ नहीं। मुझे याद है मैं अपने दोस्तों को बोला करती थी कि ऐसे लग रहा है कि किसी ने समुंदर में फेंक दिया है और मैं मेरे को तैरना भी नहीं आता और कोई किनारा भी नज़र नहीं आ रहा और मैं शायद डूब रही हूँ, लेकिन बस हाथ पैर मारते रहे तो थोड़ा तैरना भी आ गया और थोड़ा धीरे धीरे रोशनी दिखने लगी किनारे पे, तो अल्टीमेटली पहुंच गए किनारे पे। मतलब वही इसीलिए मैंने बोला कि परसिवेरेंस इज़ द की, कि गिव अप कर देती कि अरे कुछ हो नहीं रहा, मुझे तो स्विमिंग भी नहीं आती, अब तो मैं डूब रही हूँ और मेरे को किनारा भी नहीं दिख रहा, तो छोड़ो। तो बस हार नहीं माननी, यही समझा, बस चलते गए तो रास्ते बनते गए।
आपके पास तो एक मेंटोर थे, अगर आप एक दिन के लिए आज कुछ देर के लिए यहाँ छात्रों के छात्राओं के मेंटोर बने तो आपका क्या एक मैसेज होगा?
मेरे एक्चुअली uh, पहला मैसेज तो जो मैंने दिया परसिवेरेंस का, पर बहुत सारे मैसेज है एक्चुअली। एक तो मुझे बहुत इंपॉर्टेंट ये लगता है कि आ, हमें बहुत फोकस्ड रहना है। अगर हम मैडम ने महाभारत की बात की, बहुत आ, अच्छी बातें की, तो उसमें आ, जैसे अगर हम देखें अर्जुन की बात करें तो जब अर्जुन से पूछा गया कि आपको क्या नज़र आ रहा है, बाकी सबसे पूछा, युधिष्ठिर वगैरह को उन्होंने बोला बहुत कुछ नज़र आ रहा है, पेड़ नज़र आ रहा है, पीछे पहाड़ नज़र आ रहे हैं, लेकिन सिर्फ अर्जुन था जिसने बोला चिड़िया की आंख नज़र आ रही है, चिड़िया भी नज़र नहीं आ रही है। आ, मैंने ये डिफरेंट स्टोरीज पढ़ी हैं, कोई कहता है चिड़िया की, कोई कहता है मछली की, तो पर उसने बोला उसकी आंख नज़र आ रही है। तो अगर हमें अपना फोकस क्लियर है और परसिवेयर कर रहे हैं उस फोकस के लिए, तो हम पा लेंगे जो भी है। वो कहते हैं फिर स्काई इज़ द लिमिट. दूसरा मुझे ये बहुत लगता है कि जो लिमिटेशंस है ना वो हमारे माइंड की हैं, वो हमारी एक्चुअल भगवान ने हमें सबको इतनी पॉसिबिलिटीज़, इतना पोटेंशियल देके भेजा है, पर हमारा हम उतना ही ग्रो कर सकते हैं जितना हमारा माइंड सोचता है कि हम आ, कर सकते हैं। जैसे एक स्टोरी थी कि जिसमें एक शेर भेड़ बकरी के साथ रह रहा होता है और उसको पता ही नहीं होता मैं शेर हूँ, जब तक उसको, तो वो उन्हीं की तरह रहने लग जाता है, उन्हीं की तरह बिहेव करने लग जाता है। तो जब तक उसको पता ही नहीं कि मैं शेर हूँ, मेरे अंदर इतनी पॉसिबिलिटी है या मैं ये कर सकता हूँ, वो बिहेव ही नहीं करेगा। तो पहले अपने आप को जानना, अपने माइंड को बताना कि मैं क्या कर सकता हूँ और मैं करूँगा, तब सब कुछ पॉसिबल है। एक और बहुत छोटी सी प्यारी सी स्टोरी है, अगर स्टूडेंट्स ध्यान से सुने आ, याद रहेगी। एक चूहा था और वो चूहा आ, बड़ा भगवान को प्रेयर करता था कि भगवान मुझे ना बिल्ली बना दो, मुझे बिल्ली से बहुत डर लगता है। तो भगवान बेचारे, उन्होंने सोचा इतना तंग है तो तथास्तु बना दिया। अब वो बिल्ली बना तो फिर आ गया थोड़े दिन बाद भगवान मुझे तो कुत्ता बना दो, मुझे तो कुत्ते से बड़ा डर लगता है। भगवान दयालु थे, उन्होंने कहा तथास्तु, कुत्ता बन गया। अब थोड़े दिन बाद फिर आ गया, कहते भगवान मुझे तो शेर से बहुत डर लगता है, मुझे शेर बना दो। भगवान कहते चलो तथास्तु, अब वो शेर बन जाता है। अब थोड़े दिन बाद फिर आता है, अब क्या कहता है, भगवान मुझे शिकारी से बहुत डर लगता है, मुझे शिकारी बना दो। भगवान ने बोला बेटा तेरा कुछ नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि दिल तो तेरा अभी भी चूहे का ही है। तो जब तक हम चूहे का दिल नहीं बदलेंगे तब तक कुछ बदलने वाला नहीं है। हमारे पास सब कुछ होगा। जब आप मेरी स्टोरी पढ़ेंगे, मेरे हस्बैंड ने सुसाइड कमिट किया, वो सेम सिचुएशन में अगर मैं कर सकती थी, जिसके पास कोई एक्सपीरियंस नहीं था, कुछ भी नहीं था, वो कर सकती थी, तो वो तो कर ही सकते थे, राइट। तो अल्टीमेटली माइंड अपने उसमें नहीं आया। माइंड ने ये बोला कि मैं नहीं कर सकता, तो उसने सोच लिया मैं नहीं कर सकता। कोई भी सोच सकता है कि वो नहीं कर सकते थे, क्यों नहीं कर सकते थे। तो माइंड को ट्रेन करना बहुत ज़रूरी है। मैं ये सब स्टूडेंट्स को ज़रूर कहूँगी।
तो माइंड को ट्रेन करना ज़रूरी है, फोकस रखें। और Ritu मैम, आपने जो ये किताब लिखी है I decided not to cry, यहाँ पे आपने अपने सबसे मुश्किल दौर को तो मेरे ख्याल से लिख दिया है, जो आपकी लाइफ का सबसे कठिन दौर था और फिर उसको कैसे आपने जिया है और उसके आगे कैसे आप उसके पार निकली हैं। लेकिन जहाँ तक मेरी जानकारी है अभी एक किताब और आ रही है जो कि आपकी ऑटोबायोग्राफी है शायद।
नहीं, this is autobiography, this is autobiography.
This is autobiography. अच्छा, इसके बाद और आ रही है एक और किताब, अभी उस पर बात नहीं करनी है,
नहीं अभी नहीं, वो मेरे फ्रेंड्स हंसते रहते कि अभी इतनी ज़िंदगी पड़ी है, शायद पार्ट टू आएगा। <laughs> तो let's see, पर this is my autobiography.
ठीक है। और इस ऑटोबायोग्राफी का अगर इसको हम मान लें, मतलब मैं अभी नहीं कहूँगा क्योंकि इट्स अगेन वही जो आप कह रही हूँ ठीक है कि it's too early to call it an autobiography, ये हो सकता है कि पार्ट वन है अब तक का, तो ठीक है।
हाँ जी, yes, हाँ ये पार्ट वन तो है। <laughs> यस।
इसमें से अगर एक कोई लर्निंग निकालने की कोशिश की जाए, क्योंकि जब आप कहते हैं कि I decided not to cry, रोने के साथ में बहुत सारे नोशंस होते हैं और एक वो वाला भी होता है, महिलाओं और पुरुषों का रोना अलग-अलग होता है तो वो भी चीज़ होती है, या एक क्षणिक रोना भी हो सकता है, मतलब कुछ देर के लिए कभी आप इमोशनल हो जाते हैं किसी फिल्म को देख करके, किसी चीज़ को देख करके, किसी घटना को देख करके। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि ये जो आप जिस क्राई की बात कर रहे हैं ये कोई और तरीके का क्राई है और इसके अंदर में कहीं इसका बहुत और डीप मीनिंग होगा। ये नाम निकालना बड़ा मुश्किल रहा होगा सोच पाना, और उसका जो मीनिंग है या उसकी डिटेल्स में अगर समझने की कोशिश करें कि क्यों you decided not to cry और उससे क्या लेसन निकलता है।
आ, मेरी ना फर्स्ट बुक मैंने लिखी थी, a story can change your life. So I am a very big time story teller, तो मुझे हर चीज़ से स्टोरी याद आ जाती है। हम सारे ना आ, एक ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर हैं by default, global victim organisation. हम सारे बड़ा विक्टिमाइज फील करके बड़ा खुश होते हैं, होते हैं कि नहीं? हमें रोना कितना अच्छा लगता है कि मैं इसलिए नहीं कर पाया, मैं इसलिए नहीं कर पाया, मेरे पास टाइम नहीं था, मेरे पास सपोर्ट नहीं थी, मेरे हालात ही ऐसे थे, मेरे बच्चे छोटे थे, आ, मेरे पास पैसा नहीं था, या मेरे पास एजुकेशन नहीं थी, या मेरा हस्बैंड रोकता था। Thousand reasons to cry but not take action. हम एक्शन नहीं लेते, हम रीजंस देते हैं, उसको मैं क्राई करना कहती हूँ कि I decided not to cry, find reasons why I can not do it. So that is what. एक अगेन बड़ी प्यारी स्टोरी है। कहते हैं कि एक आदमी ना, uh, मैराथन मतलब दौड़ रहा था और एक पार्क के पास जाता है तो देखता है कि वहाँ पे एक जेंटलमैन न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं और उसके पास एक डॉग रो रहा है। तो आ, वो देखते हैं कि वो कहते हैं सर डॉग, वो न्यूज़पेपर भी नहीं हटाते, कहते अब थोड़ी देर फिर जाने लगता है, देखता है फिर रो रहा है, तो उसको फिर लगता है सर डॉग रो रहा है। तीसरी बार होता है, चौथी बार होता है, चौथी बार वो आदमी ना न्यूज़पेपर नीचे रखता है, वो ऐसे देखता है, कहता है हाँ जी, कहते सर डॉग रो रहा है और प्लीज़, कहते यार कुछ नहीं, एक छोटी सी नेल है वहाँ पे और वो उसको हल्की सी चुभ रही है, कहते वो आराम से उठ के कहीं और जाके बैठ सकता है, पर उसको बैठ के रोना ज़्यादा इजी लग रहा है, कंफर्टेबल लग रहा है, rather than getting up from there. I think हम सारे वैसे ही हैं कि हम सिचुएशन में बैठे रहते हैं, उठते नहीं, रो ही जाएंगे। अगर हम, अगर मेरे से पूछें तो मुझे लगता है मैंने जो एक लेसन रियली सीखा, ऐसी ऐसी सिचुएशंस होती थी कि सच में डर लगता था कि मैं कैसे जाऊं, मैं कैसे फेस करूं, आज ये सीन है, आज वो सीन है। लेकिन मैंने ये सीखा कि अगर मैं उठ के जब एक्शन ले लेती तो उस सिचुएशन को फेस कर लेती थी ना, वो फियर गायब हो जाता था। सडनली अंदर एक बड़ी काम फीलिंग होती थी कि यार कर लिया, वाह। और जितनी देर उससे दूर बैठ के मैं घर सोचती रहती थी कि कैसे करूं, क्या करूं, बड़ा डर लगता था उस सिचुएशन से। तो एक ये है कि फेस your fear, कहते hit and look into eyes of fear. तो वो मैंने एक बहुत लर्निंग की, आ, तो उसी को मैं रोना कहती हूँ कि रो मत, टेक एक्शन, फिर देखा जाएगा। या बहाने मत बनाओ या
तो बहाने ना बनाओ, वो जो एक, एक जो रोते हैं, जो लोग अक्सर बहाने लेकर के आते हैं, सर आज ये हो गया, आज वो हो गया, इसलिए काम नहीं हो रहा, इसलिए काम नहीं हो रहा, तो वो एक तरीके का रोना है, वो नहीं होना चाहिए।
एब्सोल्युटली
और दूसरा डर को दूर करना है। जो लोग टू व्हीलर चलाना नहीं जानते हैं, साइकिल या मोटरसाइकिल नहीं जानते, उनके लिए समझ पाना मुश्किल होता है कि ऐसे रुकती कैसे है, ये चार पहिए होते तो, तो आसान था, या तभी रुक सकती थी दो पहिए पे कैसे, लेकिन एक बार आप चलाना सीख जाते हैं तो आपको पता है कि टू व्हीलर कैसे चलता है। और
एब्सोल्युटली अगर एक बच्चा डरता, बच्चे में डर नहीं होता, इसीलिए वो सब कुछ सीख जाता है। जैसे जैसे हम बड़े होते हैं हमें डर लगना शुरू हो जाता है, वो उतनी हमारी लर्निंग कम हो जाती है। हमें लगता है अरे गिर गया तो, ऐसा हो गया तो, तो बहाने ज़्यादा शुरू हो जाते हैं, तो वो नहीं करना है बस।
ज़बरदस्त लर्निंग है और निश्चित रूप से बहुत कुछ और सीखने को होगा इस किताब से, तो मैं तो पर्सनली रिकमेंड करूँगा आप सबको ज़रूर एक बार इसको पढ़िएगा ज़रूर और फीडबैक ज़रूर दीजिएगा रितु जी को भी, क्योंकि आ, और बहुत लोगों तक ये चीज़ें पहुँचें, ये मोटिवेशन पहुँचे कि किस तरीके से वो अपने जीवन को और बेहतर बना सकते हैं। Thank you Ritu ma'am for your time and for this.
Thank you, thank you Lovepreet ji, thank you so much.
Thank you so much.